नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कड़ी पत्ते का पाउडर। अब आप सोच रहे होंगे कि पाउडर क्यों, कड़ी पत्ते हम क्यों ना डालें, पर अभी बात अलग है। देख सकते हैं, अगर हम बाज़ार से यानी कि मार्केट से कड़ी पत्ते लेके आते हैं ना, तो वो कड़ी पत्ते जल्दी से ही सूख जाते हैं। तो इसलिए आप क्या करें, अगर वो सूख ही जाते तो किसी भी सब्जी में या दाल में डालते हैं ना तो वो मज़ा नहीं आता है, स्वाद नहीं आता है। तो इसलिए आप इसका पाउडर बना के रख दें, फिर जब चाहे आप इससे कोई भी सब्जी या दाल में डालें। उसके लिए आपको ढेर सारे कड़ी पत्ते ले लेने हैं और यहाँ पर आप ताज़े भी ले सकते हैं और या फिर इस तरह से सूखे वाले। कढ़ाई के अंदर आपको कुछ भी नहीं डालना है, बस ये कड़ी पत्ते डाल दें और इसे धीमी आंच पर तकरीबन तीन से चार मिनट तक भून लें। अगर ताज़े हैं तो भी उसे आपको भूनना है और सूखे हैं फिर भी आपको इसे भूनना है, ताकि जो बचा कुचा मॉइस्चर है वो भी हट जाए और आपका पाउडर लंबे समय तक अच्छा चले। तीन से चार मिनट तक अच्छे से इसे भूनना है धीमी आंच पर। उसके बाद तुरंत ही गैस को बंद कर ले और देख सकते हैं जैसे आप इसे गिराएंगे ना तो एक आवाज़ आएगी, तब तक आपको इसे अच्छे से भूनना है। अब इसे निकाल ले एक प्लेट में और इसे बाहर रखकर ठंडा होने दे, क्योंकि अभी ये गर्म है, तीन से चार मिनट तक भूनना है इसलिए। जैसे ये हल्के से ठंडे हो जाए, मतलब अच्छे से ठंडे हो जाए ना, तो मिक्सर जार के अंदर इसे डाल दे और कुछ भी नहीं डालना है पीसते समय भी, बस इसे ढककर पीस ले। और लीजिए आपका तैयार है कड़ी पत्ते का पाउडर। आप इसे कोई भी सब्जी में डालेंगे, दाल में डालेंगे ना, एकदम अच्छा फ्रेश लगेगा कि आपने कड़ी पत्ता डाला है इसके अंदर। तो आप ये पाउडर लंबे समय तक कोई भी जार में रख सकते हैं, फ्रिज में रखें, बाहर रखें, कभी भी नहीं बिगड़ेगा और अच्छा भी है। वैसे अगर आप सूखे कड़ी पत्ते अवॉइड करते हैं तो इस तरह से कीजिए, और अगर बच्चे भी नहीं पसंद करते कड़ी पत्ता खाना तो पाउडर डाल दीजिए। ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.